दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel irrigate India पर। आज के वीडियो में हम रेनगन के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, जैसे किस साइज व रेंज की रेनगन मार्केट में उपलब्ध है, कौन कौन से पंप पर कौन सी रेनगन अच्छा काम करती है, इसकी कीमत क्या है और कौन कौन सी कंपनियां इसको उपलब्ध कराती है। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि रेनगन क्या है। रेनगन एक हाई परफॉर्मेंस सूक्ष्म सिंचाई उपकरण है। इसे ज़्यादा फ्लो और प्रेशर से दूर तक पानी फेंकने के लिए डिज़ाइन किया गया है। सामान्य भाषा में रेनगन फसलों को बारिश की तरह पानी देने की एक नवीनतम तकनीक है। इससे सिंचाई करने पर न केवल पानी की बचत होती है बल्कि समय भी कम लगता है और फ्लड सिंचाई की तुलना में इसकी एफिशिएंसी भी लगभग 30% तक ज़्यादा होती है। इसका एक फ़ायदा ये भी है कि इससे पौधों की पत्तियां धुल जाती है, जिससे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया भी बढ़ जाती है। दोस्तों, रेनगन सभी प्रकार की फसलों के लिए उपयोगी हैं, खासकर गन्ना, मक्का, कपास, सब्जियां व अन्य दलहनी व तिलहनी फसलों में मुख्यतः इस्तेमाल की जाती है। इसका इस्तेमाल लॉन व खेल के मैदानों पर भी सिंचाई करने के लिए होता है। रेनगन का उपयोग माइंस और थर्मल पावर प्लांट्स में Dust Sepration के लिए भी किया जाता है। मछली पालन में रेनगन का उपयोग तालाबों में रेनगन लगाकर एरेशन यानी ऑक्सीजन लेवल बढ़ाने के लिए भी किया जाता है। खास बात यह है कि इस विधि से सिंचाई करने के लिए किसानों को सरकार की तरफ से 90% तक का अनुदान दिया जाता है। भारत में अलग अलग कंपनियों के पास अलग अलग साइज व रेंज की रेनगन उपलब्ध हैं। आगे हम जैन इरिगेशन की छोटी व बड़ी रेनगन पर बात करेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये सवा इंची की छोटी रेनगन है। इसकी पानी की फेंक 70 से 80 फीट तक होती है। ये 3 एचपी के सबमर्सिबल पर भी आसानी से चल जाती है और 5 से 7.5 एचपी तक के पंप पर आप दो रेनगन को एक साथ चला सकते हैं। ट्विन 95 ये बड़ी 2 इंच की रेनगन है। इसकी पानी फेंकने की रेंज 130 से 160 फीट तक होती है। ये हाई हेड रेनगन है। इसके लिए कम से कम 7.5 एचपी के सबमर्सिबल की आवश्यकता होती है। ये रेनगन मुख्यतः कृषि क्षेत्र, लॉन, बड़े बड़े खेल के मैदानों और इंडस्ट्री व माइंस में Dust Sepration के लिए इस्तेमाल की जाती है। अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो छोटी रेनगन बिना एक्सेसरीज के 6 से 7 हज़ार जबकि बड़ी रेनगन 40 से 45 हज़ार तक आती है। यूपी और पंजाब जैसे राज्यों में सरकार इस पर पीएमकेएसवाई योजना के अंतर्गत 80 से 90% तक अनुदान देती है। सब्सिडी के अंतर्गत आने वाली रेनगन को आप 9 से 10 हज़ार में आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो चैनल को कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अधिक जानकारी के लिए कमेंट्स करें। धन्यवाद।